नमस्कार, बिहार पे चर्चा Abhishek Tiwary जी के साथ। और अभिषेक जी, आपके Bihar में बड़ी दिलचस्प घटनाक्रम हुए हैं पिछले एक सप्ताह में, और सबसे दिलचस्प घटनाक्रम तो <laughs> ये हुआ है कि 23 जून को Nitish Kumar देश भर के 17 पार्टियों का दावा है, उनकी एक गठबंधन या कह सकते हैं कि एकता की कोशिश कर रहे हैं, और उधर इनका जो अपना Bihar का महागठबंधन है वो टूटता हुआ मुझे नजर आ रहा है। जरा बताइए जीतन राम मांझी के बेटे का क्या मामला हुआ, कैसे अंदर की बात इसमें चली है, क्या-क्या खबरें आ रही हैं सामने?
सबसे पहले तो हर्ष के परिवार के सभी सामाजिक परिवार के दर्शकों को जय श्री राम। आप ही के शो पे सर हमने तीन महीने पहले डिस्कस किया था कि संतोष मांझी के लिए BJP में लगातार नौकरी चल रही है और अमित शाह जी से बात चल रही है। अब बेटर डील कौन ऑफर करता है? सबसे बड़ी बात यह कि जीतन राम मांझी को अपनी पॉलिटिकल पार्टी के सर्वाइवल के लिए कुछ बहुत तोप या बहुत बड़ी चीज नहीं चाहिए थी, उनको एक अदद लोकसभा की सीट चाहिए तो जो कि महागठबंधन उन्हें ऑफर नहीं कर रही थी। आ, मंत्रालय था लेकिन आ, कुछ ऐसा मंत्रालय था जिससे इनकी पूरी
क्या, क्या मंत्रालय था इनके बेटे के पास, क्या था? संतोष मांझी।
एक ग्रामीण, हाँ, संतोष मांझी, संतोष सुमन मांझी जो है, आ, एक आ, रा, वो भी सेंट्रल का कोई आ, ये नहीं था, एक राज्य मंत्रालय का जो होता है ना छोटा सा एमएलसी बना करके, वो एक झुनझुना था, जैसा कि Upendra Kushwaha को ये बना दिया था।
हाँ। अच्छा। हम्म,
इससे उनके पार्टी को रेवेन्यू जनरेट भी नहीं हो पा रहा था, तो पार्टी कैसे चलेगी।
हम्म।
इसके बाद अभी रिसेंटली Nitish Kumar ने कहा कि एक काम करते हैं आप,
मांझी की पार्टी को रेवेन्यू नहीं मिल पा रहा था।
हाँ ऑब्वियस सी बात है, कोई नेता अपनी पार्टी चला रहा है तो पार्टी चलाने के लिए पैसा चाहिए, मंत्रालय से नहीं होगा सर, उस मंत्रालय में कम से कम कमाई वाला मंत्रालय तो दीजिए।
हाँ। हम्म, बिल्कुल सही।
तो रिसेंटली Nitish Kumar ने उनसे एक ऑफर किया कि आपको अपने बेटे के लिए टिकट चाहिए, हम टिकट प्रोवाइड करा देंगे, लेकिन आपकी पार्टी को हमारे अपने पार्टी के अंदर मर्ज करना होगा, यानी जदयू के अंदर मर्ज करना होगा। अब टिकट, हाँ नहीं नहीं, पूरे पार्टी, हम पार्टी जो है वो जदयू में समाहित हो जाए।
जदयू के सिंबल पे लड़ो। हम्म। हाँ, तो मतलब अगर आपका बेटे को लड़ना है तो जदयू के सिंबल पे लड़ना पड़ेगा, अगर मर्ज हो जाएंगे तो फिर।
हाँ हाँ, उनकी पार्टी का अस्तित्व कुछ नहीं रह जाएगा।
हम्म, हम्म।
तो जीतन राम मांझी ने सोचा कि इससे अच्छी तो BJP है जो मुझे एक सीट तो दे ही देगी, और BJP एक सीट ना भी दे तो कम से कम हमें ऐसे जगह प्लेस करने के लिए और हमारी पार्टी को जीवित रखने के लिए संसाधन तो उपलब्ध करा ही देगी।
हाँ सही बात।
एक्चुअली में इसमें एक और पेज है, ये इस्तीफा जो है वो 22 जून को होने वाला था सर,
हम्म। अच्छा।
ताकि पूरे विपक्ष की मीटिंग की हवा निकल जाती। लेकिन ये खबर भी महागठबंधन तक कैसे कैसे भी लीक हो गई। तो दूसरे जो है ललन सिंह जो है वो काफी अग्रेसिव हो गए थे इस चीज को लेकर के।
हम्म।
तो इन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, वहां 22 ना सही, अभी कम से कम कार्यक्रम कर लो ताकि ये बैकफुट पे नजर आए, वो इंपॉर्टेंट था।
हम्म। हम्म।
आ, बाकी हमने डिस्कस तो पहले एपिसोड में, पिछले एपिसोड में किया ही था कि जीतन राम मांझी लगातार एनडीए के संपर्क में है, चिराग पासवान की वाइफ सिक्योरिटी से बढ़ा करके उनकी सिक्योरिटी जेड कर दी गई है, उनके पिता का मंत्रालय भी उनको दिया जाने वाला है ऑलमोस्ट अब एक साल के लिए।
हम्म।
तो एनडीए जो है वो बड़ा फूक फूक के कदम रख रही है, चाहे आ, अभी से ही 3-4 सर्वे करा चुकी है किस सांसद के रिपोर्ट अच्छे हैं, कहां पे मुझे गठबंधन को सीट देना है, कहां पे मुझे Upendra Kushwaha का यूज करना है, चिराग का यूज करना है या मांझी का यूज करना है, सब कुछ उसने पूरा अभी से फोकस्ड वे में तैयार रखा है।
तो मांझी को अभी ऑफर है BJP की तरफ से, क्योंकि BJP के samrat chaudhary का बयान आया है कि साहब दलितों का अपमान कर रहे हैं Nitish Kumar, हिंट तो मिल रहा है। सुशील मोदी कह रहे हैं कि महागठबंधन टूट रहा है, गिरिराज सिंह का बयान आया है कि साहब Nitish Kumar की तो छत उड़ गई, वो अपना गठबंधन बनाते हुए घूम रहे हैं दुनिया भर में, उनके सिर पे छत नहीं रही। और तेजस्वी ने कहा कि अपने निजी कारणों से इस्तीफा दिया है इसने, सुमन ने।
दो नहीं नहीं कोई निजी कारण नहीं है। देखिए जब पिछली बार सर 2020 का इलेक्शन आपने कवर किया ही होगा, जो seat sharing हुई थी वो कुछ इस प्रकार से कि जो जीतन राम मांझी है उनकी पार्टी को जदयू ने अपने खाते से टिकट दिया था और मुकेश सहनी जो मल्लाहों की पार्टी है उसको BJP ने अपने खाते से टिकट दिए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो टेक्निकली Nitish Kumar ने जो इनको 20 सीटें दी थी उसमें से 4 जीते थे, 4 विधायक बने थे और ये जदयू के ही हिस्से की सीटें थी। इसी वजह से Nitish Kumar कह रहे हैं कि जब हमारी सीटों पे लड़ रहे हो तो लोकसभा हमारे नाम पे लड़ लो।
हम्म।
लेकिन जीतन राम मांझी चाहते कि उनकी बनाई हुई हम पार्टी जो है अब थोड़ा बहुत ग्रो करने के पोजीशन पे, तो इस वक्त अगर वो डाइल्यूट कर देंगे, जदयू में समाहित हो जाए, तो उनका राजनीतिक करियर अस्त हो जाएगा।
हम्म।
इसी वजह से ये सारी चीजें हुई है। और BJP के पास बेटर डील तो है।
हाँ, और दूसरे मुझे लगता है कि दूसरे मुझे लगता है जीतन राम मांझी को कहीं से ये भी सेंस आ रहा है कि उन्हें भी Bihar में एक दलित लीडर की एक वो मिल रही है ख्याति।
वही वही बात है कि एक BJP के पास बेटर प्रोडक्ट है, बेटर ऑफर है और BJP के पास स्पेस बहुत ज्यादा है सर। अभी हम इसी शो में आगे जब बात करेंगे कि कई सांसदों के, आज मैं नाम लेने वाला हूं सर, कई सांसदों के की बेचैनी बढ़ने वाली है इस शो के बाद आपके बाद।
हम्म। हाँ, BJP के पास स्पेस इसलिए भी है क्योंकि BJP के पास जो भी पार्टियां हैं बाकी वो सब कंपैरेटिवली पूरी स्टेट की उतनी बड़ी पार्टियां नहीं है कि जैसे RJD है या फिर जेडीयू है, तो उन्हें BJP एक लिमिटेड उसमें ही सीट्स अपनी देती है।
जी।
और मुझे लगता है कि अगर एक लोकसभा की सीट भी इन्हें अगर दे देते हैं तो ज्यादा कोई दिक्कत उन्हें BJP को नहीं होगी। और जीतन राम मांझी का एक सीट निकालने की तो हैसियत है या नहीं?
जी। देखिए, मुझे लगता है कि गया के आसपास का कोई सीट दिया जा सकता है और वहां पे इनकी संख्या है।
हम्म।
देखिए, ये गया और फुलवारी शरीफ अगर विधानसभा के हिसाब से देखें तो आ, कुछ ऐसे मैं इसको डिवाइड करता हूँ।
हम्म। हम्म।
गया रीजन, जहानाबाद रीजन, अरवल और इधर फुलवारी शरीफ, इन सब इलाकों में मांझी का ठीक ठाक वोट शेयर है। और यहाँ पे अगर इनके पास सही एडवर्टाइजमेंट पावर, पैसा हो और सोशल मीडिया हो, ये अपने लोगों तक सही ढंग से पहुंच सके, जो कि ऑब्वियसली पांच सौ रुपए और दारू के ऊपर ना बिके इनका वोट शेयर, तो इनका वोट है।
हम्म। हम्म।
और वो देखिए इस वक्त क्या है ना, एक एक प्रतिशत के वोट शेयर की लड़ाई हो रही है दोनों तरफ से, दोनों तरफ से चालें चली जा रही थी, दोनों तरफ से ये ट्राई किया जा रहा है कि हमारा इंटैक्ट जो वोटर है वो कम से कम वो ना बिखरे।
हम्म।
और BJP फोकस्ड है लौकुश समीकरण तोड़ने में, यादव माइनस ओबीसी खेलने में, और ज्यादा से ज्यादा जो दलित वोट। अब देखिए क्या है, पासवान और मांझी अगर दोनों साथ एक साथ आकर के जब ये कैंपेन शुरू होगी ना, तो इंपैक्ट कुछ और बन जाता है,
हम्म। हम्म, सही बात है, उसमें एक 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 परसेंट का फर्क पड़ता है, बिल्कुल सही बात है।
तो वो तोड़ने का प्लान
और Bihar की जो पिछली दो तीन फाइट्स हमने देखी हैं बहुत क्लोज रही हैं, बहुत नजदीकी मार्जिन से जी RJD और BJP के बीच में सबसे बड़ी पार्टी का डिसाइड हुआ था, ये भी पिछले बार चुनाव में हमने देखा था।
जी।
इसमें जीतन राम मांझी का तो ये कहना है कि BJP वाले अगर ये सोच रहे हैं कि हम उनके पास आए हैं तो हम स्वागत करते हैं इस बात का, हम उनके पास आए हैं तो।
ऑब्वियसली देखिए क्या है कि ये सारा प्लान जैसे मैंने बताया कि 22 तारीख को होने वाला था, लेकिन थोड़ा पहले हो गया। Nitish Kumar भी आ, एक समझदार पॉलिटिशियन तो हैं, लेकिन विपक्षी एकता को लेकर के अब
हम्म। तो क्या जीतन राम मांझी को लग रहा था कि कहीं मंत्रिमंडल से निकाल ना दें, अगर लेट हो गए, लीक हो गई, हटा दें इन्हें?
नहीं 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 आ, आज अगर वो सत्य बात यह है कि अगर संतोष सुमन मांझी इस्तीफा नहीं देते तो नीतीश कुमार निकाल ही देते।
हाँ, वही वही तो मैं कह रहा हूँ।
तो हाँ, तो थोड़ा पहले इन्होंने ही कर लिया कि कोई बात नहीं, इसके पहले वो 22 तारीख से पहले वो निकाल दे हमें, क्योंकि पता चल गया था उन्हें भी कि ये निकलने वाले हैं और BJP ने कुछ बड़ा अच्छा बेटर प्रोडक्ट ऑफर किया है, तो इसी वजह से
हम्म। तो क्या ये पहले से हिंट दे रहे थे ऐसे कुछ पिछले दिनों कुछ संतोष इनकी सुमन की कुछ एक्टिविटीज इसी तरह की चल रही थी?
नहीं नहीं, संतोष सुमन की एक्टिविटी से मतलब नहीं है।
मतलब संतोष असंतोष में रहे थे क्या?
देखिए शराब शराबबंदी को लेकर के मांझी कई बार नीतीश कुमार और उनकी सरकार को लगातार घेर चुके हैं और ये बता चुके हैं कि दलितों के ऊपर, खास करके उनकी जाति के ऊपर जो मुसहर समाज का है वो कुछ ज्यादा शोषण है, वो भाई शराब के बिना नहीं रह सकता, उसका काम है आ, मतलब मुसहर का जो है वो मांस वांस खाना और शराब पीना, ये उनके जेनेटिक है, वो आज से नहीं चल रहे हैं, सदियों से चल रहे हैं। और इसमें जो है इस तरह की चीजें जो है वो दखलंदाजी ठीक नहीं है। लोग अगर आप बैन करेंगे तो चोरी छुपे शराब पियेंगे, ये सरकार का फेलियर है। लगातार नीतीश कुमार के ये समझिए शराबबंदी नीतीश कुमार का सर ड्रीम प्रोजेक्ट है, उस पर हमला जो है वो उनकी नैतिकता और निष्ठा को धूमिल करने का प्रयास हो जाता है, राजनीतिक समझ के ऊपर सवाल करने का प्रयास हो जाता है। इसी वजह से नीतीश कुमार इस मामले में असहज महसूस करते हैं।
अभी जैसे नीतीश ने जो है इनका जो फंड होता है वो भी मैंने देखा कि चार चार करोड़ कर दिया एमएलए एमएलसीज का, अभी बढ़ाया है।
जी जी जी।
अचानक से ये क्या ख्याल आ गया, या बस वो चंदा वंदा ज्यादा इकट्ठा करें, ज्यादा कमीशन हो, लास्ट ईयर है फिर उसके बाद चुनाव आ रहे हैं।
आ, बस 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 एग्जैक्टली आपने जो दूसरा कहा वही सही है कि 2024 का चुनाव नजदीक में है।
हम्म। हाँ।
आ, पैसे के देखिए, अगर BJP से आपको लड़ना है तो मसल पावर, तो RJD के पास मसल पावर तो है, पर पैसे, चुनाव में जो लिक्विडिटी की फ्लो है वो BJP से फेस ऑफ करने के लिए कांग्रेस, Bihar कांग्रेस के पास कुछ है नहीं और गांधी परिवार कुछ देगा नहीं।
हम्म। हम्म।
RJD के पास थोड़ा बहुत है और जदयू के पास है, लेकिन इससे बात बनेगा नहीं क्योंकि वो लोकसभा का इलेक्शन होने वाला है।
आपने कांग्रेस का जिक्र कर दिया, कांग्रेस के पास तो यहाँ एक बहुत अनमोल नगीना Kanhaiya Kumar था। सुनने में आ रहा है कि उसने जो टीवी चैनल पे कुछ पत्रकारों के साथ बदतमीजी की बैठकर, अभी हाल ही में उनका एक इंटरव्यू बड़ा वायरल हुआ और उसमें उन्होंने चार पांच पत्रकार सीनियर लीड वहां पर बैठे थे, उन सबको जमकर खूब गालियां दी खुलेआम चैनल पर। बताते हैं राहुल गांधी खुश हो गए इस बात से, उन्हें प्रमोट कर रहे हैं।
आप, आपके इसी प्रश्न में विपक्षी एकता का भी खेल छुपा हुआ है सर। एक तरफ नीतीश कुमार केजरीवाल से मिलते हैं और दूसरी तरफ आपने बिल्कुल सही आपका सोर्स है कि वो जो है प्रमोट होकर के दिल्ली जा रहे हैं।
हाँ।
अब Kanhaiya Kumar दिल्ली जाएंगे और अरविंद केजरीवाल पे जब अटैक करेंगे, आप याद कीजिए जेएनयू में जब नारे लगे थे विवादित, सबसे पहले अरविंद केजरीवाल पहुंचा था इनको बचाने के लिए।
हाँ।
लेकिन अब अरविंद केजरीवाल पे निशाना साधेंगे केजरीवाल और यहाँ नीतीश कुमार विपक्षी एकता दल की बात कर रहे हैं। तो कांग्रेस बहुत क्लियर है इस चीज को लेकर के कि केजरीवाल को मौका अब नहीं देना है और यही सही समय है केजरीवाल के ऊपर जो है मानसिक रूप से अटैक करने का। तो सबसे बड़े जो इस वक्त सुप्रिया श्रीनेत के बाद जिस प्रकार से गालीबाज का नया अवार्ड आपने बताया मिला, और हाँ, तो ये हो गया कि अशोक वानखेड़े जी जैसे घाघ वामपंथी को भी जो है गाली दे दिया गया है, तो अवार्ड मिला है।
हाँ हाँ।
और लेकिन दूसरा इसी में छुपा हुआ है सर, हमने बात किया था बेगूसराय इलेक्शन को लेकर के महागठबंधन की तरफ से वो चाहते थे कि उनको बेगूसराय का लोकसभा का टिकट मिले, लेकिन RJD नहीं चाहती थी। कांग्रेस ने कहा इसका एक बीच का सॉल्यूशन निकालते हैं कि ताकि तनवीर हसन अगर नाराज होंगे तो वहां का मुस्लिम वोट भी इधर उधर शिफ्ट हो सकता है। तो बेटर ऑप्शन ये है कि RJD को नाराज ना किया जाए Bihar में, इनको भी नाराज ना किया जाए, इनको सीधे उससे बड़ा प्रमोशन दे दिया जाए, इनको दिल्ली भेजा जाए, बोला चलो तुमको दिल्ली का चीफ मिनिस्टर बनवाते हैं, तुम दिल्ली के चीफ मिनिस्टर के लिए भविष्य में दावेदारी ठोको, जम के केजरीवाल पे हमला बोलो, मुस्लिम वोट वापस लेके आओ, लेफ्ट का आइडियोलॉजी थोड़ा सा कांग्रेस का आइडियोलॉजी पुश करो, और बाकी अब आजकल फर्जी हिंदू बन ही गए हो, आजकल मंदिर भी तुमने कर्नाटका में घूम ही लिया है, साउथ में दक्षिण में, तो वो एक्सपीरियंस भी आ ही गया है। तो सारे एक्सपीरियंस प्लस सुप्रिया श्रीनेत को आपने गुरु मान करके गाली देना शुरू कर दिया है, तो फिर लीजिए प्रमोशन आपका करते हैं।
कांग्रेस को ऐसे लोगों की जरूरत भी है इस समय जो टीवी पर बोलें, और Kanhaiya Kumar जो है इस तरह के काम करता रहा है पहले भी। लेकिन इसमें से दो काम हो गए, आपने सही कहा कि एक तो उस सीट पे झगड़ा होता कि इस बार RJD लड़े या कांग्रेस लड़े, तो पत्ता साफ हो गया।
हम्म।
Kanhaiya Kumar का कायदे से वैसे नुकसान है, लोकसभा का चुनाव वो भी लड़ना चाह रहा था, ये तो हकीकत बात है। उसे दिल्ली में आने से ठीक है लाइमलाइट मिलेगी, लेकिन उसे पता है कि जो वो उसकी जो इच्छा है, जैसे योगेंद्र यादव है, कई लोग हैं, ये इनकी एक यही तो इच्छा है किसी तरह से राज्यसभा लोकसभा में चले जाएं, और क्या चाहते हैं, इससे ज्यादा कोई इच्छा नहीं है इनकी। तो Kanhaiya Kumar देखते हैं क्या करते हैं, लेकिन फिलहाल तो आपकी बात का अगर मैं इशारा समझूं, केजरीवाल से लोहा लेने के लिए भेज दिया है Kanhaiya Kumar को, तो इसका तो मैसेज सीधा सीधा ये भी है कि राहुल गांधी और खड़गे जो है टाइम नहीं देने वाले हैं केजरीवाल को मिलने के लिए, अब तक तो दिया नहीं है।
और अब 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 इनके पास समय कहाँ है, अब तो पूरी टीम एमपी और राजस्थान और यहाँ बिजी है छत्तीसगढ़ में, तो अब तो केजरीवाल को ऑर्डिनेंस के बाद ही समय दिया जाएगा, जब ऑर्डिनेंस पास हो जाएगा उसके बाद हो सकता है सांत्वना कुछ दे दी जाए।
हम्म। हाँ, और मुझे एक बात और भी पता नहीं क्यों डाउटफुल लग रही है, राहुल गांधी मुझे नहीं लगता कि आएंगे तेईस तारीख को, पता नहीं क्यों, मुझे तो शुरू से लग रहा है, खबर तो खूब उड़ाई जा रही है कि कंफर्म है, मुझे लगता है खड़गे वड़गे को भेज देंगे, राहुल गांधी नहीं आएंगे। राहुल गांधी केजरीवाल के साथ मंच पे नहीं आएगा।
राहुल गांधी
मुझे नहीं लगता।
बस वही वही वो, वो वही वो बात है कि राहुल गांधी और ये, क्योंकि राहुल गांधी फिर कांग्रेस की पॉलिटिक्स के लिए परेशानी शुरू हो जाएगी वहां से। एक तरफ आप फिर
कांग्रेस में तो बिल्कुल लकीर खींची हुई है इस मामले को लेकर के केजरीवाल को के साथ खड़े हुए दिखना ही नहीं है किसी भी तरीके से।
अब दिखना ही नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, फिर वो
हाँ, और अगर खड़गे भी आगे तो ये भी गलती होगा, किसी छोटे मोटे नेता को ना भेज दें, किसी सुक्खी वुक्खी को हिमाचल प्रदेश से के चले जाओ, मुझे तो ऐसे ही लगता है।
हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
तो ये अभी तेईस तारीख के कार्यक्रम पे मेरी नजर है, उसे लेके मैं काफी वो हूँ। चलिए, धन्यवाद अभिषेक जी। और अब अब अगली जो वीडियो होगी उसमें मुझे लगता है कि हम जो तेईस तारीख का कार्यक्रम है उससे पहले तो एक वीडियो हमें और भी करना होगा, देखते हैं कि उसमें कौन कौन आने के फाइनल होता है, उसका माहौल क्या बनता है, उससे पहले उस पर भी एक बार जरूर चर्चा करेंगे आपसे।
वो तो तेईस एक एक बार मुझे दो तीन दिन और थोड़ा पॉलिटिकल तीनों पार्टी ऑफिस पास में ही है, चक्कर लगा लेने दीजिए क्या माहौल बन रहा है, क्योंकि माहौल में गर्मी इस बात की है सर, मैं बार बार कह रहा हूं, जदयू के अंदर से कार्यकर्ता बेचैन है तेजस्वी को चीफ मिनिस्टर देखने के लिए।
हम्म।
अब इसी में ये जो टूट हुई है ना संतोष मांझी वाली, ये नीतीश कुमार को अंदर से वीक कर रहा है, क्योंकि ये चार विधायक उनके खेमे के थे,
हम्म। हम्म। हाँ, उनके कोटे से जा रहे हैं, सही बात है।
उनके कोटे से थे, तो वो बता रहे थे फिर भी कि मेरे पास पचास तो है, इतना भी कम नहीं है। अब वो थोड़ा बार्गेन कम हो रहा है, अब मंत्रालय भी इनको बदलना है, तो ये थोड़ा सा ट्रिकी है, लेकिन थोड़ा दो तीन दिन और हम समय लेके थोड़ा सा पॉलिटिकल गलियारों में गुजार ले तो फिर आपके साथ एक और बीस या इक्कीस को हम परफेक्ट एक और शो करेंगे।
हम्म। चलिए, धन्यवाद। जय श्री राम।
धन्यवाद सर, जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।